Hello guys, welcome to my channel Soni's cooking show. दोस्तों, अगर आप मेरा चैनल पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करें। तो आज की हमारी जो रेसिपी है वो है गाजर का हलवा। तो आइए इसको बनाना शुरू करते हैं। ये सबको काफ़ी पसंद आती है, बच्चों से लेके बड़ों तक को। तो आइए इसको बनाना शुरू करें। सबसे पहले मैंने एक पैन लिया है और इस पैन को मैं अच्छी तरह से गर्म कर दे रही हूँ। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे दो बड़ा चम्मच घी। ये मेरे घर का बना हुआ घी है, आप कोई सा भी मार्केट का घी जो भी अवेलेबल हो आप इस्तेमाल करें। इसके बाद मैं इसमें डालूँगी कद्दूकस किया हुआ गाजर। तो इस तरह से मैंने इसमें पहले से कद्दूकस करके गाजर रखा था, उसको मैंने ऐड कर दिया है। अब मैं इसको घी में अच्छी तरह से भून लूँगी। हमें गाजर को अच्छी तरह से मिला लेना है ताकि ये अच्छी तरह से भुन जाए हमारे घी में, और आपको फ्लेम काफ़ी कम ही रखना है। तो इस तरह से आपने इसको ढक ढक के पकाते रहना है ताकि इसका खुद का जो वाटर आएगा उसके सहारे ही ये पक जाए, क्योंकि हम इसको कुकर में नहीं पका रहे हैं। तो इस तरह से देखिए आपको बीच बीच में इसको निकालते रहना है। इसका थोड़ा पानी आ रहा है गाजर का। इसके बाद हमें इसको फिर से ढक देना है ताकि ये अच्छी तरह से पके। तो इस तरह से वे से पकाने के बाद ये काफ़ी टेस्टी बनेगी। कुकर से ज़्यादा टेस्टी आपकी कढ़ाई की बनती है। तो इस तरह से हमें इसको फिर से एक बार चला लेना है। हमें ये ख्याल रखना है कि ये चिपक ना जाए, इसलिए हमें चलाते रहना है। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी एक बड़ा गिलास दूध और इसके बाद मैं इसको अच्छी तरह से मिला लूँगी। तो आपने अच्छी तरह से दूध के साथ इसको मिला लेना है। अब इसको थोड़ी देर के लिए ढक देंगे। तो ये देखिए दोस्तों, अब इसको हटा देते हैं। और अब हमें क्या करना है, जो भी दूध के साथ इसको अच्छी तरह से भून करके इसको सूखा कर देना है। तो इस तरह से आप डाल डाल के पकाते रहें और फिर ढकते रहें। अब मैं इसमें दो इलायची ऐड कर दे रही हूँ। मैं इलायची पाउडर यूज़ नहीं करती क्योंकि मुझे इलायची का फ्लेवर ऐसे ही ज़्यादा अच्छी तरह से आता है। मार्केट का इलायची पाउडर मुझे पसंद नहीं, इसलिए। तो इस तरह से देखिए अभी ये काफ़ी हद तक सूख गया है, पर हमें इसको और भी अभी पकाना है। अब मैं इसमें थोड़ा सा शुगर ऐड कर दूँगी। अगर आप चीनी नहीं खा सकते तो आप शुगर फ्री टैबलेट्स यूज़ कर सकते हैं। मैंने लगभग तीन से चार बड़े चम्मच चीनी को इसमें ऐड कर लिया है और अब मैं इसको अच्छी तरह से पकाऊंगी। अपने फ्लेम को कम ही रखना है। तो इस तरह मैं इसको अच्छी तरह से पका लूँगी। अभी ये चीनी के डालने के बाद इसमें फिर से थोड़ा सा मॉइस्चर आ जाएगा और आपको उसको सुखाना है। तो ये देखिए दोस्तों, ये सारा मॉइस्चर आ रहा है इसमें चीनी के गलने की वजह से। हमें इसको अब बारीकी से चलाना होगा ताकि ये चिपक ना जाए। तो ये देखिए, ये काफ़ी हद तक पक चुका है और ये काफ़ी टेस्टी भी लग रहा है।
तो ये देखिए दोस्तों, इसका जो टेक्सचर है वो काफ़ी अच्छा है और इस तरह से हमें इसको बिल्कुल सुखा करके ऐसा कर लेना है। अगर आपको पता लगे कि आपको घी की ज़रूरत है तो आप इसमें घी डाल सकते हैं। तो मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स डाले हैं, जैसे मैंने थोड़ा सा इसमें किशमिश डाल दिया है, थोड़े से कटे काजू डाल दिए हैं। आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप इसमें डालें। मैंने थोड़ा सा बादाम डाल दिया है। तो इस तरह से चीज़ों को हमने इसमें डाल दिया है। और मेरी जो फेवरेट है, मैंने इसमें थोड़ा सा कद्दूकस किया हुआ नारियल भी ऐड कर दिया है ताकि इसमें थोड़ा सा नारियल का फ्लेवर आ सके। तो अब मैं अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिला लूँगी। तो आप देख सकते हैं ये काफ़ी हेल्दी भी है और साथ में ये काफ़ी टेस्टी भी है। तो आज ही आप इसको घर में बनाकर ट्राई करें और अपनी पूरी फैमिली के साथ इसको एंजॉय करें। मुझे उम्मीद है कि आपको ये ज़रूर से पसंद आएगी और मैंने इसको काजू के साथ, थोड़े से किशमिश के साथ गार्निश भी किया है और मैंने इसके थोड़ा ऊपर कद्दूकस किया हुआ नारियल भी डाल रखा है। तो ये देखिए दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ कि मेरी आप ये रेसिपी आपको ज़रूर से पसंद आएगी और आप इसको घर पे ज़रूर से ट्राई करेंगे। तो प्लीज़ इसको ट्राई करें और मेरे चैनल को लाइक करें। Thank you.